हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Students Life में। तो आज हम लोग चार चीज़ों के बारे में जानेंगे जो कि हमारे लिए जानना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि दो महीने के पहले ही मैंने ये आप लोग को इन्फॉर्मेशन दी हुई थी कि सिलेबस में रिडक्शन होगा और फाइनली जो है कल सिलेबस रिड्यूस करके न्यू सिलेबस हमें जो है मिल गई है। बहुत सारे ऐसे चैप्टर्स है जो कि रिमूव हो चुका है, इसके लिए मैंने जो है ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, ठीक है। अब मैंने आप लोग को तीन चीज़ें बताई थी जो कि चेंजेज होने वाले हैं 2021 के बोर्ड एग्जामिनेशंस में, जिसमें पहला था सिलेबस का रिडक्शन होगा जो कि हो चुका है। दूसरी चीज़ मैंने आप लोग को बताई थी कि एग्ज़ाम के पेपर का पैटर्न भी चेंज होगा, ठीक है। तो ये भी आपका जो पेपर का पैटर्न है वो 100% है कि वो चेंज हो जाएगा। अब देखो नया जो सैम्पल पेपर है वो रिलीज़ कब होगा, तो वो रिलीज़ होगा सितंबर में। पिछले बार रिलीज़ किया गया था, इस बार चांसेस है कि अक्टूबर महीने में रिलीज़ किया जाएगा, ठीक है। हो सकता है सितंबर में फिर से रिलीज़ कर दिया जाए, लेकिन उम्मीद कम है कि सितंबर में रिलीज़ होगा, लेकिन अक्टूबर में रिलीज़ कर दिया जाएगा, ठीक है। तो उस टाइम ये क्लियर आपको पता चल जाएगा कि एग्ज़ाम का पेपर का पैटर्न कैसा रहेगा, ठीक है। दूसरा चीज़ हो गया। तीसरी चीज़ मैंने आप लोग को एग्जामिनेशंस को लेके बताई थी कि अप्रैल में इस बार का एग्जामिनेशंस होगा, और पिछले बार जो इस बार जो एग्जामिनेशन हुआ था वो जैसे कि आप लोगों को पता है कि फरवरी में स्टार्ट कर दिया गया था और मार्च का एंड होते होते जो होता एग्जामिनेशन था वो ख़त्म कर दिया गया था। लेकिन इस बार की जो एग्जामिनेशन होगी 2021 में वो अप्रैल महीने में शुरू होगी और मई महीने में ख़त्म होगी, ठीक है, क्योंकि जल्दी एग्जामिनेशन कंडक्ट करवा पाना मतलब पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया इन्फॉर्मेशन तीन चीज़ों का जो कि मैंने ऑलरेडी आप लोग को पहले से दी हुई थी।
Doubtnut पर होगा अब सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चंस की photo खींचो, उसे crop करो और उसे सबमिट करो और बस तीन सेकंड के अंदर उसका video solution पाओ। क्लास सिक्स से लेके twelve, NEET, IIT, JEE mains और एडवांस लेवल तक। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App को। किसी क्वेश्चन में डाउट हो तो Doubtnut इंस्टॉल करें। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है। और इसका खासियत है कि इसका एक व्हाट्सअप नंबर भी है। किसी भी क्वेश्चन को crop करो और उसे व्हाट्सएप पर सेंड करो और सिर्फ तीन सेकंड के अंदर वीडियो का सॉल्यूशन पाओ। तो अभी डाउनलोड करें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है।
एक इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोग को और ये भी दिया हुआ था कि 50% एमसीक्यू क्वेश्चंस आएंगे, ऐसा cbse को प्रपोजल दिया गया था। अब इसके लिए cbse प्रपोजल एक्सेप्ट की है या फिर नहीं की है, इसकी फ़िलहाल अभी तक कोई भी न्यूज़ नहीं आई है। अगर कुछ भी ऐसा न्यूज़ आता है तो वह आपको बताई जाएगी। बस आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और नोटिफिकेशन के बेल को भी ज़रूर दबा दें, ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करता हूं तो वीडियो अपलोड होने के पास आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। कुछ भी ऐसी ज़रूरी इन्फॉर्मेशन जो है मैं लगातार आप लोग को देते जा रहा हूँ और आगे भी देता रहूँगा। और अगर आपके मन में कुछ सवाल होगा, कुछ पूछना होगा तो वो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके सवालों का भी इसी तरह से जवाब देता रहूँगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें। Thank you.